तो स्टूडेंट्स, कल मैंने इसी चैनल पर आपके लिए एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आपको डीपली समझाया था कि जब भी आप स्टार्टिंग में cricket का चैनल बनाते हैं तब आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना है। जैसे आप जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स से बार बार मेरे वीडियोस के अंदर कमेंट्स कर रहे थे कि सर जो cricket के चैनल्स होते हैं उन पर मोनेटाइजेशन का सबसे बड़ा इश्यूज होता है। तो मैंने मोनेटाइजेशन को लेकर काफी बड़ा आपको एग्जांपल दिया, काफी सारी जानकारी मैंने आपको प्रोवाइड करवाई कि किस तरीके से आप cricket के वीडियोस का एक तरह से cricket के चैनल का मोनेटाइजेशन इनेबल करवा सकते हैं। दूसरा, आप जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स कंटेंट को लेकर काफी सारी क्वेरीज कमेंट्स कर रहे थे, तो कंटेंट को लेकर मैंने काफी सारी जानकारी दी कि किस तरीके से आपको cricket के वीडियोस के लिए आपको कंटेंट लेना है, कहां से कंटेंट लेना है, किस तरीके से cricket की न्यूज लेनी है, उसके बारे में मैंने आपको बताया था। तीसरा, स्टार्टिंग में जब आप cricket का चैनल बनाते हैं तो स्टार्टिंग में आपको cricket का चैनल कैसे ग्रो करना है उसके बारे में बताया था। और लास्ट में मैंने आपको बताया था कि जो cricket के चैनल्स होते हैं इन पर हम वीडियोस बनाते हैं तो वीडियोस बनाने के बाद में कितना रेवेन्यू जनरेट होता है, इनका आरपीएम कितना होता है। तो मुझे उम्मीद है आप में ज्यादातर स्टूडेंट्स ने उस वीडियो को देखा होगा। यदि आपने नहीं देखा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, इस वीडियो के एंड में मैं उस वीडियो को लगा दूंगा, आप उस वीडियो को जरूर देखेगा। कल का वीडियो काफी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले स्टूडेंट्स आप सभी को मैं, मैं अपनी तरफ से tech dhamaal यूट्यूब फैमिली की तरफ से दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं देना चाहता हूं, क्योंकि आज दिवाली है। मुझे उम्मीद है आप भी अपने फैमिली के साथ में दिवाली सेलिब्रेट कर रहे होंगे। आप भी tech dhamaal फैमिली के फैमिली मेंबर्स हैं, आप सब्सक्राइबर्स नहीं है बल्कि फैमिली मेंबर्स हैं। तो मेरी तरफ से tech dhamaal यूट्यूब फैमिली की तरफ से happy Diwali for all subscribers, for all tech Dhamaal YouTube family members. तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैं रेगुलर देख रहा हूं, काफी सारे वीडियोस मैंने cricket से रिलेटेड अपलोड किए हैं। तो आप जैसे बहुत सारे स्टूडेंट्स के बार बार कमेंट्स आ रहे हैं कि, कि सर हम cricket का चैनल तो ओपन कर ले, लेकिन cricket के चैनल के लिए हमें background music की जरूरत पड़ती है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको cricket के चैनल के लिए ये जो background music होते हैं इनको आपको कहां से डाउनलोड करना है और किस तरीके से आपको यूज करना है। देखिए स्टूडेंट्स, यदि आप डायरेक्टली मेरे बताए हुए रास्ते पर नहीं चलेंगे, यदि आप डायरेक्टली किसी भी background music को अपने वीडियोस के अंदर यदि लगा लेते हैं तो आपके चैनल पर स्ट्राइक भी आ सकता है और आपके चैनल पर कॉपीराइट क्लेम तो 100% आएगा ही आएगा, भले ही स्टार्टिंग में ना आए लेकिन बाद में जरूर आ जाएगा। इसलिए आपको मैं जो बता रहा हूं उस तरीके से ही आपको background music यूज करना है। क्योंकि दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं, मेरा ये जो चैनल है वो सेकंड चैनल है, इससे बड़ा मेरा फैक्ट चैनल है। और आप सभी सभी को पता है ये जो फैक्ट का चैनल होता है उस पर काफी ज्यादा background music यूज करना होता है। इसलिए background music मैं काफी सालों से यूज कर रहा हूं। किस तरीके से background music यूज किया जाता है उसको भी मैं आज के इस वीडियो में बताने वाला हूं। इसलिए आपको एक एक पॉइंट ध्यान से देखना है, ध्यान से सुनना है। तो देखिए दोस्तों, जब भी आप cricket के वीडियोस में किसी भी background music को एक तरह से यूज करें तो उसको डायरेक्टली आपको अपने चैनल पर यूज नहीं करना है। पहला तरीका मैं आपको बता देता हूं, लास्ट में आपको यह भी बताऊंगा कि background music आपको कहां से डाउनलोड करना है, मैं डायरेक्टली आपको उसका लिंक दे दूंगा, थोड़ा सा पेशेंस रखिए बस। मैं आपको तरीका बताता हूं, यदि आपको कॉपीराइट क्लेम से और कॉपीराइट स्ट्राइक से बचना है, आपको क्या करना है, जैसे कि आप सभी को पता है हर क्रिएटर के, हर यूट्यूबर के दो तीन चैनल होते हैं। जैसे कि आपका एक मेन चैनल होगा और आपने दो तीन चैनल फर्जी टाइप के बना रखे होंगे। तो आपको क्या करना है, जब भी आप एक तरह से किसी भी background music का यूज करना चाहें अपने वीडियोस के अंदर, सबसे पहले उसे एक तरह से background music का छोटा सा क्लिप से 10 सेकेंड का आपको अपनी जो फर्जी वाला यूट्यूब चैनल है उस पर अपलोड करना है। तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि ये जो एक background music है इस पर कॉपीराइट स्ट्राइक आ रहा है या फिर कॉपीराइट क्लेम आ रहा है कि नहीं आ रहा है। जैसे कि मैं आपको क्लियर बता दूं, मुझे कम से कम तीन साल का एक्सपीरियंस है। ये जो यूट्यूब पर NCS music होते हैं, no copyright सॉन्ग होते हैं, इन पर भी कभी-कभी कॉपीराइट क्लेम आ जाता है। कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं आता लेकिन कॉपीराइट क्लेम आ जाता है। लेकिन ये जो चैनल टू चैनल चीजें वेरी करती है। आपने ऐसा देखा होगा, मुझे तीन साल का एक्सपीरियंस है, मैं काफी सारी चीजें जान चुका हूं background music के बारे में। आप यदि बड़े-बड़े चैनल्स पर जाओगे, वो अपने वीडियोस के अंदर जो background music यूज करते हैं, यदि वो background music same to same आप अपने चैनल पर यूज कर लोगे तो उनके चैनल पर कॉपीराइट स्ट्राइक और कॉपीराइट क्लेम नहीं आएगा, लेकिन आपके चैनल पर आ जाएगा। कई बार ऐसा हुआ है और कई सारे मेरे दोस्त, मेरे स्टूडेंट्स हैं, वो अपने चैनल पर इस प्रकार के जो background music की प्रॉब्लम से जूझे हैं और उन्होंने मुझे बताया भी है कि सर ये जो background music है हमने अपने वीडियोस के अंदर तो यूज कर लिया, लेकिन हमारे चैनल पर कॉपीराइट क्लेम आ रहा है, लेकिन फलाने सर है उनके चैनल पर मुझसे ज्यादा सब्सक्राइबर्स है, लेकिन उनके चैनल पर ना स्ट्राइक आता है ना ही कॉपीराइट क्लेम आता है। तो इस प्रकार की जो प्रॉब्लम है वो होती है। इसलिए मैं आपको डायरेक्टली सजेस्ट करूंगा कि जब भी आप background music का यूज करें तो आपको इस चीज का ध्यान रखना है कि background music download करने के बाद में छोटा सा 10 से लेकर 15 सेकंड का जो शॉर्ट क्लिप्स है उसको आप अपने फर्जी यूट्यूब चैनल है उस पर अपलोड करिए। उससे आपको पता चल जाएगा इस पर कॉपीराइट क्लेम आ रहा है कि नहीं आ रहा। यदि नहीं आ रहा है तो डायरेक्टली आप उस एक तरह से background music को आप अपने वीडियोस के अंदर यूज कर सकते हैं। तो पहला तरीका तो ये हो गया। दोस्तों मैं आपको एक और बात बताना चाहता हूं कि देखिए, आप में ज्यादातर जो स्टूडेंट्स हैं वो cricket का वीडियोस को डाउनलोड करना चाहते हैं, मैं डायरेक्टली उसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूं। उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली आप बहुत सारी जो cricket के background music है उसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना है, मैं जो एक तरह से background music आपको प्रोवाइड कर रहा हूं ये वैसे हंड्रेड परसेंट copyright free है, इन पर कोई भी कॉपीराइट इश्यू नहीं आता है। लेकिन फिर भी आपको एक चीज का ध्यान रखना है, क्योंकि देखिए जब भी आप वीडियोस को अपलोड करें तो आप लॉन्ग टाइम के लिए वीडियोस अपलोड करें। कभी-कभी क्या होता है, आप स्टार्टिंग में वीडियोस को डालोगे उस पर कम व्यूज आएंगे तो कोई भी बड़ा जो क्रिएटर है जिसका जो background music है वो ना ही क्लेम देता है ना ही स्ट्राइक देता है, लेकिन बाद में दे देता है जब आपके चैनल पर एक तरह से मिलियन में व्यूज आते हैं। तब आपको क्या करना है, स्टार्टिंग से आपको सावधानियां और आपको पूरी तैयारी करके चलना है। आपको क्या करना है, जहां से भी आप एक तरह से ये जो background music है उसको डाउनलोड करने के लिए जा रहे हैं तो background music अपनी वीडियो में लगाने के बाद में उसका क्रेडिट उसके ओनर को जरूर देना है।
दूसरा, उस वीडियो का जो लिंक है, उसके background music का जो लिंक है, अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जरूर डाल दीजिएगा, जिससे कि जब भी एक तरह से विजिट करे, क्योंकि काफी सारे जो बड़े-बड़े एजेंसियां होती है जो कि background music free, copyright free provide करती हैं, वो भी डायरेक्टली चेक करती है कि सामने वाले क्रिएटर ने क्रेडिट दिया है कि नहीं दिया, हमारी जो background music उसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में दिया है कि नहीं दिया। इन चीजों को आपको ध्यान रखना है। यदि इन चीजों से यदि आप एक तरह से ध्यान रखते हैं तो डेफिनेटली आप अपने जो cricket के वीडियोस को कॉपीराइट स्ट्राइक और कॉपीराइट क्लेम से बचा लोगे। देखिए दोस्तों, जब भी आप अपने चैनल पर काम करें आपको सीख सीख के काम करना है। यदि आप मन के मुताबिक या फिर बिना सीखे काम करेंगे तो स्टार्टिंग में तो आप चल जाओगे, लेकिन एक समय के बाद धीरे धीरे फंस जाओगे, आपके चैनल पर स्ट्राइक और कॉपीराइट क्लेम आ जाएगा। मैं नहीं चाहता कि आपके चैनल पर किसी भी प्रकार की स्ट्राइक आए, किसी प्रकार कॉपीराइट क्लेम आए। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए केवल इतना ही। फिर से हमारी तरफ से tech dhamaal यूट्यूब फैमिली की तरफ से हैप्पी दिवाली, नमस्कार, जय हिंद।